साल का लास्ट ट्रेडिंग वीक और ये वीक होपफुली काफ़ी बेटर रहे आप लोगों के लिए, सो that आप पूरे साल को अच्छे नोट पे एंड कर पाएँ एंड होपफुली 2024 जब स्टार्ट हो तो वो आप लोगों के लिए थोड़ा बेटर ईयर हो, सो that आप अच्छे मोमेंटम से 2024 में जाएं। नाउ जब मार्केट ट्यूसडे ओपन होगा तो मार्केट तीन चार चीज़ों का फैक्टर कर रहा होगा। क्या तीन चार चीज़ें हैं वो इंपॉर्टेंट न्यूज़ वगैरह जो है मैं उनका डिस्कशन कर लेता हूँ एंड उसके बाद हम अपना sectoral outlook and level summary discuss करेंगे। तो उसके हिसाब से थोड़ा सा आप प्लानिंग अपना बेटर कर पाएंगे ट्यूसडे, because जब मार्केट ओपन हो रहा होगा तो उस समय 3 दिन के हॉलीडेज के बाद मार्केट ओपन होगा, लेकिन दो फैक्टर्स बहुत इंपॉर्टेंट हैं जो वहाँ पे रहेंगे। वो क्या दो इंपॉर्टेंट फैक्टर्स हैं वो मैं आपको बताने की कोशिश करता हूँ एंड उसके बाद हम अपना डिस्कशन कंटिन्यू करते हैं। तो देखिए, पहला चीज़ तो ये है कि वॉल्यूम्स ना के बराबर रहेंगे because maximum institution छुट्टी पे हैं एंड हमारे यहाँ के डोमेस्टिक ट्रेडर्स वगैरह भी ना देखते हैं कि लॉन्ग वीकेंड है, उसके बाद फिर ईयर एंड की छुट्टियां हैं तो लोग लेके चले जाते हैं। एंड काफ़ी सारे जो नॉर्मल वर्किंग वाले ट्रेडर्स हैं ना वो भी अपने ईयर एंड हॉलीडेज एंड उस हिसाब से प्लान करके अपने वेकेशंस पे निकल जाते हैं। तो वॉल्यूम थोड़ा सा कम रहेगा। हम जब वॉल्यूम कम रहता है तो ये ध्यान रखिएगा कि मार्केट में वॉलेटिलिटी और स्पाइक्स थोड़े से ज़्यादा हो सकते हैं। अपसाइड भी हो सकता है, डाउनसाइड भी हो सकता है, स्पाइक्स रहेंगे। ये क्यों रहेंगे? क्योंकि लिक्विडिटी थोड़ी सी कम रहेगी, वॉल्यूम थोड़ा सा ड्राई अप रहेगा। तो पहला फैक्टर तो ये हो गया। और दूसरा फैक्टर ये रहेगा कि चूंकि ग्लोबल मार्केट से कोई क्यूज नहीं मिल रहे होंगे, बेसिकली यूरोपियन मार्केट से, यूएस मार्केट से, ऑल्दो हमें बहुत ज़्यादा फर्क नहीं पड़ता है उनसे, मतलब वो अगर नेगेटिव होते हैं तो हम साइडवेज होते हैं, वो पॉजिटिव होते हैं तो हम डबल पॉजिटिव होते हैं, बट उनसे पॉजिटिव या नेगेटिव का भी कोई क्लू हमको नहीं मिल रहा होगा फॉर the simple reason कि वो खुद बंद रहते हैं, राइट। तो ग्लोबल मार्केट थोड़े से उस हिसाब से आपको रहते हुए दिखाई दे सकते हैं, तो वो थोड़ा सा कॉशियस रहिएगा वहाँ पे। तो ये एक फैक्टर हो गया। अब कौन कौन से इंपॉर्टेंट न्यूज़ आए हैं उनका डिस्कशन कर लेते हैं एंड उसके बाद फिर हम डिस्कशन करेंगे आपके सेक्टरल आउटलुक का एंड उसके बाद हम डिस्कशन करेंगे आपका लेवल समरी का। तो ये तीन चार चीज़ें डिस्कस कर लेते हैं, फिर उसके बाद अपना कंटिन्यू करेंगे। तो पहला चीज़ सबसे इंपॉर्टेंट न्यूज़ में, तो फ्राइडे जब मार्केट क्लोज हो गया था तो उस समय एक न्यूज़ आया कि इंडियन केमिकल वेसल एक था इंडियन ओशन में जिसपे एक ड्रोन अटैक हुआ। तो ड्रोन अटैक शायद ईरान से हुआ था। अब वो क्यों हुआ, क्या हुआ, कैसे हुआ, उतना डिटेल में हम नहीं जाएंगे, बट कड़ी निंदा भी नहीं की गई है उस चीज़ की। तो मतलब हो सकता है वो प्राइवेट व्हीकल हो जिसमें गवर्नमेंट शायद अपना इंटरफेरेंस नहीं करना चाहता हो, बट पेंटागन वगैरह ने स्टेटमेंट इशू कर दिया, मतलब उनको बस क्या अनरेस्ट क्रिएट करना है। और जो यूएस का बहुत सारे कंट्रीज़ को बर्बाद करने का जो उनका लिस्ट था, उसमें नेक्स्ट कंट्री उनका शायद ईरान है, इसीलिए अब हर चीज़ में ईरान को वो लोग नाम डाल रहे हैं उसका। तो देखते हैं, वो तो उनका बहुत साल से टसल चल रहा है, तो उसके कारण क्या है ग्लोबल थोड़ा सा इशू क्रिएटेड है और हमको जबरदस्ती, मतलब इंडिया को जबरदस्ती उसमें पुल करने की कोशिश की जा रही है। ऑल्दो करंट इंडियन स्ट्रक्चर थोड़ा सा बेटर है, तो देखते हैं शायद ये लोग मैच्योर्ड में करें। एंड उसके बाद जो, क्योंकि अभी तो ये लोग राम मंदिर की ओपनिंग में ही बिजी रहेंगे, वो ज़्यादा अच्छा रहे, <laughs> बिना मतलब का ये सब फालतू झमेला में ना पड़े, क्योंकि ये सबसे अनस्टेबिलिटी क्रिएट होती है, इंस्टेबिलिटी क्रिएट होने से किसी को कोई फ़ायदा नहीं होता है। और हाँ, ये सेकेंड न्यूज़ जो है, इन्फी का एक बड़ा डील था जो उन्होंने सितंबर में अनाउंस किया था कि 1.5 बिलियन डॉलर्स का वो डील था। तो अगर रुपया टर्म्स में देखेंगे तो वो 13,000 करोड़ रुपए होते हैं। 13,000 करोड़ रुपए का डील उन्होंने अनाउंस किया था कि उनको मिलने वाला है, और वो उन्होंने अनाउंस किया कि अब नहीं मिलेगा। तो उस हिसाब से आप देखेंगे तो मतलब मार्केट ने अगर उस, क्योंकि जब वो डील अनाउंस हुआ था तो वो उस दिन बहुत स्टॉक को भागा था। अब वो जब डील कैंसिल हुआ है तो हो सकता है कि मार्केट उसके लिए एडवर्स रिएक्शन they. But एक चीज मार्केट में चलती है, अगर सब लोग बियरिश हैं तो फिर बियरिश ट्रेड में पैसा नहीं बनेगा, क्योंकि अगर उसको 3% डाउन खुलना है तो 3% डाउन ही खुल जाएगा, उसको 1% डाउन खुलना है तो 1% डाउन ही खुल जाएगा, मौका नहीं देने वाला। आप सोचोगे हम फ्रेश शॉर्ट करके पैसा बना लें उसको, तो ऑपरेटर पहले से ही शॉर्ट बना के बैठा होगा, उसको भी मालूम है कि भाई ये न्यूज़ आने वाला रहेगा, ठीक है। और अगर आप नोटिस करोगे तो जाके देखना आप इन्फी का लास्ट कुछ मिनट्स का चार्ट ऑन फ्राइडे, आपको समझ में आएगा कि कुछ तो गेम उस दिन हुआ था। तो ठीक है, अब जो भी है, हाँ नॉर्मल ट्रेडर्स को शायद अपॉर्चुनिटी ना दे। हाँ, उस अपॉर्चुनिटी को हम निफ्टी में देखेंगे कैसे प्ले कर सकते हैं, वो हम अभी लेवल जब डिस्कस करेंगे तो समझ में आएगा। बट हो सकता है उसके कारण निफ्टी में कुछ ट्रेडिंग अपॉर्चुनिटीज मिल जाए, डाउन साइड की मिले, अप साइड की मिले, डिपेंडिंग की मार्केट कहाँ ओपन होते हैं उस हिसाब से मिल सकता है। क्योंकि स्टॉक अपने 52 वीक हाई पे है, अब 52 वीक हाई पे है तब कोई नेगेटिव न्यूज आए, और स्टॉक अगर बॉटम पे रहे एंड तब नेगेटिव न्यूज आए, ये दोनों में डिफरेंस होता है, राइट। बॉटम में क्या है, मरे हुए को आप कितना मारोगे, एंड टॉप पे अगर रहता है तो फिर क्या लगता है कि अरे यार ये क्यों ही आया ये नेगेटिव न्यूज, तो वो वाला चीज है। बस मेरा यही मानना है कि अगर उसको चेस करने कोई जाएगा तो शायद अपॉर्चुनिटी मार्केट ना दे, और ऐसा हो सकता है कोई इंपैक्ट ना भी पड़े, क्योंकि वो फोरकास्टेड रेवेन्यू था। बट मार्केट फ्यूचर को लेके चलता है, तो अगर एक बड़ी डील कैंसिल होती है तो उसका एक्चुअली एडवर्स इंपैक्ट पड़ना चाहिए। बट वही है कि उसको लेके माइंडसेट बना के मत चले जाइएगा कि आज तो नेगेटिव ही होगा। क्यों? क्योंकि अभी इंडियन मार्केट में अगर आप नेगेटिव सोच के चल रहे हैं तो market left right and centre लगा रहा है। लाइव मार्केट में अपॉर्चुनिटी मिलेगी, वो भले आप उसको कैश इन कर लीजिए, लेकिन आप सोचेंगे कि भाई ऐसा हो जाएगा वैसा हो जाएगा तो नहीं है दिक्कत। एनीवेज, लाइव मार्केट में डील करने के लिए एक अच्छे टूल के बारे में आपको बता देता हूँ। उस टूल से आपको दो हेल्प मिलेगा। एक तो आपका रिस्क मैनेजमेंट बेटर हो जाएगा, सेकेंड चीज आप टारगेट एंड स्टॉप लॉस वाले ट्रेडर बन जाओगे, जिसको ये पता रहेगा कि अच्छा हमारा काम हो गया, अब हमको बंद करना है। तो वो थोड़ा आपको हेल्प करेगा एंड रिस्क मैनेजमेंट आपका इंप्रूव करेगा, जिससे आपकी ट्रेडिंग ओवरऑल इंप्रूव होगी एंड आप लॉन्ग टर्म सस्टेनेबल बनेंगे। तो उसके बारे में सुन लीजिए, फिर हम अपना डिस्कशन कंटिन्यू करते हैं। देखिए, ट्रेडिंग में किसी भी ट्रेडर का अगर आप अपना खुद का भी नोटिस करेंगे तो ऐसा नहीं होता होगा कि आपने ट्रेड स्टार्ट किया है एंड आप ट्रेडिंग की स्टार्टिंग से ही लॉस में हो और आप लॉस काट नहीं पा रहे हो, या प्रॉफिट में आपको आपका डिजायर्ड प्रॉफिट टारगेट आ गया फिर भी आप प्रॉफिट नहीं काट पा रहे हो। दोनों चीजें होती हैं, आप लॉस को कभी नहीं काट पाते हो, कभी प्रॉफिट को नहीं काट पाते हो। प्रॉब्लम क्या है कि हम तो ह्यूमन ही हैं, इमोशंस का तो हम कुछ कर नहीं सकते। इसीलिए आज के डेट में सब लोग इतना चीज़ों को ऑटोमेट करने लग गए हैं। मैं एक प्लेटफॉर्म आप लोगों को रिकमेंड करूंगा, Optionlogy. Optionlogy क्या है? बेसिकली Optionlogy ना एक ऑटोमेशन टूल है, जिसके थ्रू आप क्या रहेगा, आपका जो भी ट्रेडिंग है, आपकी जो भी स्ट्रेटजीज है, उसको आप ऑटोमेट कर पाओगे। और इन्होंने ना बहुत अच्छी तरीके से चीज़ों को बनाया है, जिसमें आप बहुत सिंप्लीफाइड वे में आप चीज़ों को एग्जीक्यूट कर पाओगे। अभी जैसे हम अगर आए ऑटो ट्रेडिंग पे, तो अगर इनका आप नॉर्मल ऑटो ट्रेडिंग का टूल देखेंगे तो हम पहले क्या करेंगे, कोई एक स्ट्रेटेजी अपना डिप्लॉय हमको करना पड़ेगा। तो हम क्या कर सकते हैं, हमने सोचा कि चलो ठीक है, हमको लग रहा है मार्केट आज बुलिश है, राइट, या हमको लग रहा है कि मार्केट बुलिश तो है लेकिन अब यहाँ पे रुक सकता है। तो मान लीजिए मेरे को लगा कि चलो ठीक है एक आयरन फ्लाई बना देते हैं यहाँ पे, तो मैं एक यहाँ पे आयरन फ्लाई मैंने बना दिया। अब मैंने आयरन फ्लाई जैसे ही बनाया, मेरे को ये सब दिख रहा है। अब मैं क्या करूंगा, इसको ऑटो ट्रेड में ऐड कर दूंगा। मैंने इसको ऑटो ट्रेड में ऐड किया। अब मेरे को क्या दिखना है, मेरे को ये दिखना है कि मेरे को नेट प्रीमियम इंटेक कितना हो रहा है। तो मैं अगर आपको नोटिस होगा 221 300 का CEPA दोनों सेल करने को राइट कोशिश कर रहा है, राइट। अब यहाँ पे कॉम्बाइंड प्रीमियम जो मेरे को हो रहा है वो इंटेक करना है, तो मेरे को नेट प्रीमियम पे इंटेक करना है या मेरे को निफ्टी का कौन सा वैल्यू है उस पर करना है। तो यहाँ पे जैसे ये 300 का ट्राई कर रहा है, मैं चाहता हूँ कि मैं 350 का करूँ, तो मैं ये भी चेंज कर सकता हूँ। मैं चाहता हूँ कि जब 350 पे मार्केट जाए तब एंट्री हो, मैं चाहता हूँ 330 पे जब मार्केट जाए तब एंट्री हो। तो मैं अपने हिसाब से प्लान कर सकता हूँ कि एंट्री कब हो। एग्जिट करना है तो अब एग्जिट मान लीजिए मेरे को मान लीजिए प्रॉफिट पे करना है, या निफ्टी किस लेवल पे जाए तो मेरे को प्रॉफिट बुक कर लेना है। तो मैं अगर मान लीजिए मेरा दिन का टारगेट है प्रॉफिट का 1000 रुपये, तो मैंने 1000 सेट कर लिया। अब मेरे को ट्रेलिंग स्टॉप लॉस लगाना है, तो मैं ट्रेलिंग स्टॉप लॉस मान लीजिए 100 रुपये का ट्रेलिंग स्टॉप लॉस लगा देता हूँ। तो जैसे जैसे मेरा प्रॉफिट अप बढ़ते जाएगा तो मेरा क्या ट्रेलिंग स्टॉप लॉस और बढ़ते जाएगा, तो वो मेरा एक अच्छा चीज़ है। स्टॉप लॉस मेरे को सेट करना है, मान लीजिए मैंने डिसाइड किया कि मेरे को 500 रुपये से ज़्यादा लॉस लेना नहीं है, तो क्या करेगा सिस्टम अपना कर देगा। प्लस आप इंट्राडे एग्जिट का अगर क्लिक कर देते हो तो ये 315 पे ऑटोमेटिकली एग्जिट भी कर देगा, राइट। तो ये एक अच्छा चीज़ रहेगा जिससे क्या आप ऑटोमेशन कर सकते हो। और 315 आप करना चाहो या आपको जो टाइमिंग करना है वो आप अपने कर सकते हो। आप मैनुअली भी चाहो तो एग्जिट कर सकते हो, ज़्यादा लेट मत करिएगा, थोड़ा टाइमली ही रखिएगा। बट मान लीजिए 320 आपको एग्जिट करना है तो आप 320 एग्जिट कर सकते हो, वो आपके हाथ में है। और उसके बाद क्या है, यहाँ पे एक ऑप्शन रहेगा आपका कि आपको पहले बाई ऑर्डर प्लेस करना है, क्योंकि मान लीजिए आपके पास मार्जिन कम है तो पहले बाई ऑर्डर प्लेस करना पड़ता है, तो प्लेस बाई ऑर्डर फर्स्ट पे क्लिक कर देंगे तो पहले बाई ऑर्डर प्लेस हो जाएगा, तो वो एक आपको एडवांटेज है। तो ये सब चीज़ों को आप ऑटोमेट कर सकते हो एंड इसी ऑटोमेशन से आप अपना सिस्टमेटिक वे में ट्रेडिंग करने की कोशिश कर सकते हो। सारा डिटेल डिस्क्रिप्शन में रहेगा, चेक जरूर कर लीजिएगा। आपने सुन लिया होगा। अब हम आते हैं अपने नेक्स्ट डिस्कशन पे। सो नेक्स्ट डिस्कशन क्या रहेगा, सेक्टोरल आउटलुक का रहेगा। देखिए चूंकि ट्रंकेटेड वीक है, 4 ही ट्रेडिंग डेज हैं, तो मैं सेक्टोरल आउटलुक अलग से क्या दूं, बस मेरा ये मानना है कि जैसे कुछ कुछ प्लेज रहते हैं टाइम टू टाइम, लास्ट 4 दिन में जो सेक्टर्स बहुत रनअप कर चुके थे ना, वो सारे सेक्टर्स में हो सकता है कि थोड़ी सी प्रॉफिट बुकिंग आ जाए, ठीक है। क्यों? क्योंकि क्या है, बुक्स में अगर हाई वैल्यू दिख रहा है तो ठीक है, वो अगर मंथली कैरी फॉरवर्ड करना है तो थोड़ा लो लेवल पे भी कैरी फॉरवर्ड से चलेगा। Because क्या होता है, मंथ एंड में usually mutual fund push pump करते थे, बट लास्ट मंथ से इस मंथ ये ऑलरेडी बहुत ऊपर बैठे हैं, तो इनको इंक्लिनेशन नहीं होगा कि हम और पंप करें, क्योंकि अगर आप और पंप करने जाते हो मार्केट को तो मार्केट और ऊपर बंद होगा, तो फिर इस मंथ तो आप रिटर्न दिखा दोगे, अगले मंथ क्या दिखाओगे। तो इनको बहुत ज़्यादा पुश नहीं करना होगा, सो that फिर नेक्स्ट मंथ पुश करें एंड नेक्स्ट मंथ भी रिटर्न दिखाएं, सो that ये फंड मैनेजर्स अपनी सैलरी जस्टिफाई कर पाए। तो वो थोड़ा सा एक फैक्टर रहेगा। प्लस रिजल्ट सीजन स्टार्ट होने वाले हैं जनवरी फर्स्ट वीक से, तो रिजल्ट सीजन के पहले मार्केट थोड़ा सा कॉशन भी रख सकता है। तो मेरा मानना यह है कि ऑटो, IT, FMCG ये 3 सेक्टर में आपको थोड़ा बहुत प्रॉफिट बुकिंग दिख सकता है, जिसमें ऑटो, IT and FMCG में मेरे को एक्सपेक्टेशन है, हो सकता है मैं गलत हो जाऊं, बट थोड़ी सी प्रॉफिट बुकिंग इस वीक में इनमें दिख सकती है। इसको क्या बियरिश वे में प्ले किया जा सकता है? तो थोड़ा डिफिकल्ट है, बट चूंकि मंथली एक्सपायरी है एंड मंथ में जितने लॉन्ग पोजीशंस होंगे उनको एक्सपायर होना है टुवर्ड्स the month and, तो जितने भी मेजर स्टॉक्स में अगर लॉन्ग पोजीशंस बने हुए हैं तो उसके कारण वो थोड़ा सा एक बार वो लोग अपना लॉन्ग पोजीशंस को एडजस्ट करने की कोशिश करें, क्योंकि लॉन्ग पोजीशंस को आप स्क्वायर ऑफ करोगे, एडजस्टमेंट नेक्स्ट एक्सपायरी में कैसे शिफ्ट होता है, नेक्स्ट एक्सपायरी में शिफ्ट होता है, ये एक्सपायरी का स्क्वायर ऑफ करके अगले एक्सपायरी में एंटर करना। तो अगर मार्केट में मान लीजिए उनको लगता है कि हमको चलो ठीक है लॉन्ग पोजीशन स्क्वायर ऑफ करने हैं, तो उसके लिए एक सेल पोजीशन बनाना पड़ता है, एंड वही चीज़ के कारण क्या होता है, मार्केट में एक वॉलेटिलिटी क्रिएट होगी। तो चूंकि लॉन्ग पोजीशंस एग्जिट भी करने हैं, ये 3-4 सेक्टर्स जिनमें अच्छा खासा मोमेंटम था लास्ट कुछ दिन में, उनमें प्रॉफिट बुकिंग आपको देखने को मिल सकती है। कौन कौन से सेक्टर्स में बहुत ज़्यादा इंपैक्ट आपको नहीं देखने को मिलेगा, उसमें एक फार्मा रहेगा, because अभी वही कोविड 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 सुनने में आ रहा है, तो फार्मा हो सकता है नेगेटिव ना जाए, ठीक है। और एनर्जी रहेगा क्योंकि एनर्जी का डिमांड उसी तरह से है, कोई उसमें चेंजेस है नहीं। उसके बाद आपके मेटल्स वीक हो सकते हैं because dollar index थोड़ा सा स्ट्रेंथ दिखाने की कोशिश कर रहा है, तो अगर डॉलर इंडेक्स स्ट्रेंथ दिखाता है तो मेटल वीक होंगे, बट अगेन अगर डॉलर इंडेक्स वीक होता हुआ दिखेगा तो मेटल स्ट्रेंथ भी ले लेंगे, तो ऐसा मत सोचिएगा कि वो पक्का ही गिरेंगे। मेटल्स हो सकता है कि अगर डॉलर इंडेक्स स्ट्रांग हुआ तो ही वीक होंगे, अगर नहीं हो रहा है डॉलर इंडेक्स स्ट्रांग तो मेटल जैसे हैं वैसे ही रहेंगे, साइडवेज हो जाएंगे, नेगेटिव भी शायद ना जाए लेकिन साइडवेज हो जाएंगे। तो वो दो तीन चीज़ें ध्यान रखने पड़ेंगे आपको, तो उसके लिए ट्रैकिंग डॉलर इंडेक्स का हमको करना पड़ेगा। ऑल्दो सारे मेटल स्टॉक्स लास्ट मंथ में अच्छा रिटर्न देके बैठे हुए हैं, तो प्रॉफिट बुकिंग आइडियली उनमें भी होना चाहिए, बट उनमें पूरे साल में रिटर्न नहीं था, तो वो एक फैक्टर है, क्योंकि अगर आप लास्ट ईयर से कंपेयर करेंगे तो सब अपने उन प्राइजेस से नीचे ही बैठे हुए हैं, तो वो एक थोड़ा सा फैक्टर रहेगा, उसके हिसाब से अपना दिमाग रखिएगा। उसके बाद हम आते हैं, और तो कोई मेजर सेक्टर रह नहीं गया। रही बात रिलायंस की, तो जब भी मार्केट में कुछ नेगेटिव न्यूज़ आता है किसी लार्ज स्टॉक में तो वो रिलायंस बैलेंस करने के लिए कोशिश करता है। सो रिलायंस होपफुली इन्फी का जो नेगेटिविटी अगर कुछ आया भी तो उसको बैलेंस करने की कोशिश करेगा। एंड बस यही है कि उसको अगर वो बैलेंस करने की कोशिश करता है, दो लेवल्स आपको ध्यान रखने हैं, 2560 नीचे में एंड 2580 ऊपर में। जिस साइड ये तोड़ेगा अच्छा मूव देगा, तो 2560 नीचे में एंड 2580 ऊपर में, जिस साइड ये तोड़ेगा ऑलमोस्ट 1% का मूव आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं उस डायरेक्शन में। इसमें भी मंथली लेवल्स पे लॉन्ग पोजीशंस बहुत ज़्यादा बने हुए हैं। हो सकता है कि लोग लॉन्ग साइड में अगर कैरी फॉरवर्ड ना करना चाहें because result season है, तो एक बार इसमें भी थोड़ा सा प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिल सकता है, बट ये एक दिन में मिलेगा या दो दिन में मिलेगा किसी को नहीं पता। अब आते हैं मेजर निफ्टी के लेवल्स में, क्योंकि वही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा, वही ज़्यादा ट्रिकी रहेगा। तो निफ्टी के लेवल्स में आपको दो तीन चीज़ें ध्यान रखनी है। पहला चीज़ एक, से फॉर एग्जाम्पल अगर सिर्फ इन्फी डाउन होता है तो हो सकता है कि बाकी स्टॉक्स उसको कंपनसेट कर लें, तो बहुत ज़्यादा फर्क नहीं पड़ेगा। बट अगर इन्फी के संग पूरा IT down होता है तो दिक्कत हो सकती है, तो वो ध्यान आपको रखना पड़ेगा। अगर हम देखेंगे निफ्टी का तो लेवल तीन क्रूशियल रहेंगे आपके लिए। 21,380 का लेवल क्रूशियल रहेगा ऊपर में। 21,380 के ऊपर अगर मार्केट निकलेगा ना तो एक आपको अपसाइड स्विंग देखने को मिल सकता है जो इसको 450 500 तक ड्रैग कर सकता है। बट नीचे में 21,330 320 का जोन जो रहेगा ना वो क्रूशियल रहेगा। उसको अगर ये तोड़ा तो 250 200 तक ये स्लाइड कर सकता है, एंड 200 के नीचे टूटा तो फिर उसके बाद 21,000 तक की जर्नी फिर स्टार्ट हो सकती है। तो ये लेवल ध्यान रखना है। प्लस फ्यूचर्स में 35 पॉइंट्स प्रीमियम है जो कि ट्यूसडे एंड वेडनेसडे के अंदर ही एडजस्ट हो जाएंगे, तो ये एक प्रॉब्लम रहेगा। तो हो सकता है कि मार्केट अगर ऊपर थोड़ा सा गया भी, कॉल में चूंकि 35-40 पॉइंट अभी भी प्रीमियम है वो एडजस्ट होने जाएगा, तो शायद कॉल के प्रीमियम ना बढ़े शुरू में। तो फर्स्ट हाफ को कॉशियसली देखना पड़ेगा, उसके बाद समझ में आएगा। तो इसमें इंपॉर्टेंट लेवल्स हमने क्या डिस्कस किए, 21,320 330 का जोन जो है वो सपोर्ट जोन है, वो टूटेगा तो फिर 250 200 की तरफ मार्केट अप्रोच कर सकता है। अपसाइड में 380 का लेवल क्रूशियल है, 380 के ऊपर निकलेगा तो एक अच्छा खासा अपसाइड मूव आपको देखने को मिल सकता है टुवर्ड्स 450 500, एक अच्छा खासा स्विंग बन सकता है।
निफ्टी बैंक में आते हैं। निफ्टी बैंक में कैसा है, फ्यूचर्स के प्रीमियम ऑलमोस्ट खत्म हो चुके हैं, ठीक है। तो ये एक ध्यान रखना है कि फ्यूचर्स के प्रीमियम उसमें ऑलमोस्ट खत्म हो चुके हैं। उस दिन तो क्या हुआ था आपके मंडे को, सॉरी फ्राइडे को, कि फ्यूचर्स टूटे थे 600 पॉइंट ऑलमोस्ट एंड स्पॉट टूटा था आपका खाली 350 पॉइंट। तो फ्यूचर का सारा प्रीमियम एक ही दिन में खत्म कर दिया था उन लोगों ने। तो क्या शार्प मूव आया था उसका। तो वही एक चीज़ है ध्यान रखना है अपने को, दो लेवल ध्यान रखना है इसमें, 47,450 नीचे में, 47,450 ये आप मार्क करके रखिएगा, 47,450 के नीचे अगर ये टिका तो 300 150 तक ये मूव दे सकता है, ये ध्यान रखना है आपको। अपसाइड में 47,600 का लेवल क्रूशियल रहेगा और 47,500 पे ना स्ट्रैडल राइटिंग बहुत है, तो या तो 450 के नीचे टूटे या 47,600 के ऊपर टूटे। 600 के ऊपर टूटेगा ना तो 47,720 800 तक इजी मूव है। 47,800 के ऊपर ही रियल कोई अप मूव आना है तो आएगा। तो ये दो तीन लेवल्स उसमें आपको ध्यान रखने हैं। फिर निफ्टी की एक्सपायरी है तो फिर निफ्टी के लेवल सुन लीजिए। फिर निफ्टी में क्या लेवल्स हमको ध्यान रखना है, 21,180 का लेवल नीचे में एंड 21,260 का लेवल ऊपर में। जब तक 260 के ऊपर नहीं निकलता है बुलिश व्यू मत लाइए। 250 260 से टर्न कर रहा है उस रिवर्सल को भी आप प्ले कर सकते हैं। एंड 21,180 के नीचे अगर टिका तो एक शॉर्ट साइड का मूव बन सकता है जो इसको 20,100 की तरफ लेके जा सकता है। ये लेवल ध्यान रखना है। कुछ इंपॉर्टेंट लगा तो मैं ग्रुप में अपडेट जरूर कर दूंगा, बट अगर कुछ इंपॉर्टेंट नहीं लगा तो अभी तक यही रहेगा। अदर एसेट क्लासेस में अगर हम बात करें तो गोल्ड एंड सिल्वर की अगर हम बात करें तो गोल्ड एंड सिल्वर दोनों ही पॉजिटिव चल रहे हैं एंड बहुत स्ट्रॉन्ग पॉजिटिव चल रहे हैं। जितना ये जियो पॉलिटिकल टेंशन क्रिएट होगा गोल्ड एंड सिल्वर उतना ही भागेंगे। तो ये ध्यान आपको रखना है कि gold and silver continuous up trend में है। जब तक 75,200 के ऊपर सिल्वर है बुलिश है एंड 62,200 के ऊपर जब तक गोल्ड है बुलिश है। अभी तो 62,650 के ऊपर क्लोज किया है तो अभी ये बुलिश ही चल रहा है, ध्यान रखिएगा। क्रूड में मैटर थोड़ा सा डिफरेंट है, बट क्रूड में मार्क कर रखिएगा 6200 ऊपर में, 6100 नीचे में। शायद 6200 अगर तोड़े ना तो ये पोजिशनली थोड़ा सा और स्ट्रॉन्ग अपसाइड में जाने की कोशिश करेगा। USD INR जब तक 83.2 के ऊपर है बुलिश व्यू उसमें इंटैक्ट आप रख सकते हैं। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक जरूर कर दीजिएगा।